दोस्तों बात करें तो अभी के समय में जो High Refresh Rate display वो कितना ज़्यादा कॉमन हो रहा है। 120 हर्ट्ज के बारे में बात करें या 144 हर्ट्ज के बारे में बात करें, यार ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। इसके साथ एक इंपॉर्टेंट बात ये कि redmi की बात करें, Realme की बात करें, ये भी अपने 120 हर्ट्ज वाले फ़ोन लाने वाली, Realme भी लाने वाली और redmi note 10 series में तो देखने को मिलने ही वाला है। लेकिन बात आती है सच में काम का है, यानी कि 120 हर्ट्ज 144 हर्ट्ज जो display होता है ये ऑन पेपर दिखाने में तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है, लेकिन यह सच में क्या यूजफुल चीज़ है? वेल, इसके बारे में रिलेटेड मैं पास में एक और वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन हाँ ये वाला थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है और इसमें हम कुछ और एक्स्ट्रा चीज़ों के बारे में बातचीत करने वाले हैं। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि 120 हर्ट्ज LCD की जो लड़ाई है ना वो चल रही है 60 हर्ट्ज AMOLED के साथ। अभी कुछ समय पहले xiaomi ने ट्विटर पे एक पोल रखा था जिसके अंदर उन्होंने बताया था कि 120 हर्ट्ज IPS LCD चाहिए या फिर आप लोगों को चाहिए 60 हर्ट्ज का एक AMOLED display. और वहां पे पता क्या हुआ था, काफी सारे लोगों ने 60 हर्ट्ज के AMOLED display को चूज किया था और उसके बाद xiaomi ने उस पोल को डिलीट कर दिया और उसके बाद मैंने भी यहाँ पे सेम पोल रखा और वहां पे 60 हर्ट्ज का जो AMOLED display ना वो बहुत बड़े मार्जिन से जीतता है। और इससे हमें यही चीज पता चलती कि जो लोग हैं ना वो एग्जैक्टली AMOLED display को ज्यादा पसंद करते हैं। अब इसके पीछे के मल्टीपल रीजन है कि यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बेटर कलर्स, कंट्रास्ट अच्छा देखने को मिलता है और जो ब्लैक लेवल होते हैं वो काफी कमाल के होते हैं। यार ये AMOLED की सच्चाई तो सब लोग जानते हैं और ये सब देख के लगता है कि जो बेस्ट पॉसिबल इंप्लीमेंटेशन है ना वो है 120 हर्ट्ज का AMOLED display phone के अंदर। लेकिन जब 20,000 के फोन बनाने की बात ही आती है तो 20,000 के फोन के अंदर 120 हर्ट्ज का AMOLED अभी नहीं लगाया जा सकता। टेक्निकली बहुत ज्यादा महंगा है और उसे बनाना भी अभी काफी कठिन होता है और इसलिए जो कंपनीज है वो 120 हर्ट्ज के LCD का यूज करती है, क्योंकि 120 हर्ट्ज है ना स्पेक शीट पेपर नंबर की तरह दिखाना या फिर उसे हाईलाइट करना एडवर्टाइजमेंट में, ये उन्हें काफी ज्यादा पसंद आता है। खैर सिर्फ इतनी बात नहीं होती, इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज ये है कि AMOLED display होते हैं ना जनरली उनके साथ एक छोटा सा कौन जुड़ा होता है। जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि वन प्लस नॉर्ड जब रिलीज हुआ था तब उसके display के अंदर ग्रीन टिंट का इशू देखने को मिला था। वन प्लस एट प्रो के साथ भी सिमिलर कहानी जुड़ी हुई थी। आर ओ जी फोन एक जमाने के अंदर उसमें रेड टिंट का इशू आने लग गया था। High refresh rate display के साथ ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा कॉमन है और ये चीज़ आपको देखने को मिलती है अगर अच्छी क्वालिटी का AMOLED स्क्रीन यूज़ नहीं की जाए तो। अगर अच्छी क्वालिटी की AMOLED स्क्रीन यूज़ की जा रही है तो वहाँ पे इस टाइप की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। तो खैर ये सारी अब बातें हम जाने देते हैं, लेकिन अब एग्जैक्टली बात करते हैं कि 120 हर्ट्ज का LCD सस्ता पड़ता है कंपनी को, इसलिए वो अपने 20,000 के फ़ोन के अंदर अब उसे डाल कर दे रहे हैं। लेकिन क्या 120 हर्ट्ज का LCD का अच्छे तरीके से काम करेगा? वेल, देखा तो 120 हर्ट्ज का LCD ऑन पेपर देखने में तो अच्छा लगता है, लेकिन वो फर्स्ट हाफ इक्वेशन का, जो सेकंड हाफ इक्वेशन का वो है उसका प्रोसेसर। अगर प्रोसेसर ज़्यादा पावरफुल नहीं है तो वो 120 हर्ट्ज के LCD को किस तरीके से झेल पाएगा? यानी कि ऑन पेपर तो कंपनी ने भी लिख दिया कि 120 हर्ट्ज का सपोर्ट है, अब वहां पे फ्रेम ड्रॉप हो रहे हैं, लैगीनेस आ रही है, उसका क्या? और हाँ, इस टाइप की चीज़ें मैंने देखी हैं। अगर आपने कुछ MIUI based high refresh rate वाले फोन्स देखे तो MIUI आज के समय भी बगी है कि वहाँ पे फ्रेम ड्रॉप जैसी चीज़ें देखने को मिलती है लोगों को।
जी हाँ, ये भी काफ़ी अमेजिंग चीज़ हो जाती है इस बारे में। खैर इस बात को हम जाने देते हैं, लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यह कि 120 हर्ट्ज का एग्जैक्टली मोबाइल फ़ोन के अंदर यूज़ क्या है। सबसे पहली चीज़ स्क्रोलिंग करते समय। अब आप बताओ, आप अपने फ़ोन के अंदर कितना स्क्रॉल करते हो? मतलब स्क्रॉल करते करते चीज़ें देखते हो या फिर एक जगह स्टैटिक रह के चीज़ें देखते हो? सोचने वाली बात है ना। इसके साथ दूसरी चीज़ जो 120 हर्ट्ज में फायदा पड़ता है वो क्या होती है? एनिमेशंस। और यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ फोन के अंदर जो इफेक्ट्स, एनिमेशन, जो ट्रांजिशन वाले इफेक्ट्स आते हैं ना, उनकी की ऐप ओपन कर रहे हो, क्लोज कर रहे हो, वो कितने ज्यादा स्मूथ दिखेंगे। यानी कि नॉर्मली अगर 60 एफपीएस पे अगर वो रेंडर हो रहा है, उसकी जगह वो 120 एफपीएस पे रेंडर होगा, डबल हो जाएंगी फ्रेम, और डबल Refresh Rate पे आप देखोगे यानी कि 120 हर्ट्ज पे देखोगे तो आपको ज्यादा स्मूथनेस देखने को मिलेगी। हालांकि बात बिल्कुल सही है, लेकिन ये सब करने पे प्रोसेसर उसके अंदर जो जीपीयू होता है ना, उसके ऊपर लोड पड़ता है, और जब प्रोसेसर जीपीयू पे ज़्यादा लोड पड़ता है तो इसलिए यहाँ पे कई बार आपको फ्रेम स्टटरिंग वगैरह भी देखने को मिलती है। और यही चीज़ सॉल्व करने के लिए अगर आपको याद है तो कंपनी ने अडेप्टिव Refresh Rate टेक्नोलॉजी को बनाया। अब अडेप्टिव Refresh Rate का मतलब होता है कि अगर आप कोई 24 एफपीएस पे कोई मूवी देख रहे हो तो display का Refresh Rate 24 हर्ट्ज हो जाएगा, और कोई आप स्क्रोलिंग वगैरह कर रहे हो तो वहां पे आपको 120 हर्ट्ज देखने को मिलेगा, यानी कि बैटरी बचाने के लिए। और इसका इंपैक्ट ये पड़ता है कि कंटिन्यूसली आपके फ़ोन के अंदर 120 हर्ट्ज का Refresh Rate है, तब भी आप अपने फ़ोन के अंदर 120 एफपीएस पे जो चीज़ें होती है वो नहीं कर सकते। 120 हर्ट्ज display का जो मजा है ना वो आप हमेशा नहीं ले सकते। और इसके साथ एक और प्रॉब्लम जुड़ी है, वो है ऐप्स के साथ। मेजोरिटी ऐप्स यानी कि ऑलमोस्ट सभी ऐप 60 हर्ट्ज को सपोर्ट करती है। और अगर हम बात करें गेम्स की, सभी गेम्स 30 FPS, 40 FPS, maximum 60 FPS को सपोर्ट करते हैं, और कुछ गेम्स है वो 90 FPS, 120 FPS को सपोर्ट करते हैं। लेकिन क्या आप लोगों को लगता है कि 20,000 के फ़ोन जिसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज का Refresh Rate display देखने को मिल रहा है, क्या वो 120 FPS 120 हर्ट्ज में गेमिंग करवा सकता है? वेल, नहीं। सिंपल सा आंसर ये कि प्रोसेसर इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं होता कि वो 120 हर्ट्ज या 120 एफपीएस का लोड उठा पाए। अब मान लो कोई गेम है अगर वो 90 एफपीएस पे चल सकता है तो उसको 90 एफपीएस पे चलाने के लिए आपको एक अच्छी पावरफुल या मैं कहूँ एक फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर चाहिए, तभी ये चीज़ पॉसिबल है। अगर आपने प्रोसेसर में थोड़ी कंजूसी कर दी ना तो 120 हर्ट्ज का display मिला के वो अच्छे तरीके से फ़ायदा उठा ही नहीं सकता। यहाँ पर भी देखा तो सोचने वाली बात है, और 120 हर्ट्ज को सिर्फ यहाँ पे मार्केटिंग गिमिक के तरीके से प्रमोट किया जा रहा है। इवन महंगे फ़ोन के अंदर भी क्या किया जाता है कि 120 हर्ट्ज का जबरदस्ती फायदा उठाने के लिए MEMC टेक्नोलॉजी को इंक्लूड किया जाता है, जिससे कोई भी 24 FPS, 30 FPS का वीडियो 60 FPS या 120 FPS में फ्रेम इंटरपोलेशन टेक्नोलॉजी का यूज करके उसके अंदर फ्रेम्स बढ़ा दी जाती है और वो वीडियो ज़्यादा स्मूथ लगता है। देखा जाए तो टेक्नोलॉजी तो देखने सुनने में अच्छी लगती है, लेकिन जब प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन है ना, इसको लोग हेट करते हैं। हॉलीवुड के बड़े बड़े डायरेक्टर्स है ना MEMC के खिलाफ बोल चुके हैं कि टीवी वगैरह से फीचर होता है ना, डिफॉल्ट में इसे डिसेबल करके रखा जाए।
ये चीज़ होती है इसलिए फ़िल्म मेकर मोड देखने को लगा। हालाँकि ये भी मैं बात हटा देता हूँ यहाँ से, मोबाइल फ़ोन पर दोबारा से आते हैं। तो कहने का मतलब ये कि एक अच्छे मोबाइल फ़ोन के अंदर, जिसके अंदर एक अच्छे High Refresh Rate का display लगा हुआ है तो उसके साथ एक पावरफुल प्रोसेसर का भी होना ज़रूरी है और एक अच्छे सॉफ्टवेयर का भी होना ज़रूरी है। सॉफ्टवेयर का इन द सेंस कि बग्स देखने को ना मिले, फ्रेम स्टटर देखने को ना मिले। अगर आपने एक अच्छे तरीके से सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइज किया जो कि High Refresh Rate display का फायदा उठा सकता है, तो ही जो चीज़ है ना वो आपको देखने को मिलेगी। अदरवाइज जो कंपनीज है ना वो सिर्फ 120 हर्ट्ज 144 हर्ट्ज दिखा के आप लोगों के सिर्फ पैसे लूटना चाहती है। मतलब ऑन पेपर ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी, लेकिन रियल वर्ल्ड में आप उसका यूज़ नहीं कर पाओगे। अब मैं ऐसा सिर्फ इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि पिछले एक साल के अंदर बीस हज़ार से कम में 90 हर्ट्ज 120 हर्ट्ज के फ़ोन देखने को मिले और लोगों के काफ़ी एक्सपीरियंस है कि जो प्रोसेसर है ना वो इतना Refresh Rate झेल नहीं पा रहा है, या फिर जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इतने अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज नहीं कि सारे एनिमेशन वगैरह वो 120 एफ पी एस 120 हर्ट्ज पे प्रोवाइड कर सके। यानी कि लोगों का ये भी कहना था कि जी नाइन्टी फाइव जैसा जो प्रोसेसर है ना वो 90 हर्ट्ज में उसके पसीने छूट जाते, तो 120 हर्ट्ज में किस तरीके से काम करेगा। तो यार यही कहानी हो जाती है यार, अगर एक पावरफुल एसओसी नहीं होगी, पावरफुल जीपीयू अगर फोन के अंदर देखने को नहीं मिलेगा, फिर उसके अंदर High Refresh Rate display का जो असली बेनिफिट है ना, असली ताकत है ना, वो लोग आप यहाँ पे नहीं देख पाओगे। खैर ये एक बात अलग हो जाती है। इसके साथ कंपनी सिर्फ इसको सिर्फ इसलिए यूज़ कर रही है बेसिकली ये अपनी presentation, marketing material, specification sheet, GSM Arena, reviews वगैरह में जब 120 हर्ट्ज सुनते हो ना तो एक नंबर आता है। अब एक जब बड़ा नंबर आपको देखने को मिलता है तो आप कंपेयर कर सकते हो कि 60 हर्ट्ज का LCD बेटर है कि 120 हर्ट्ज का है, और नॉर्मली लोग 120 हर्ट्ज का LCD चूज करते हैं क्योंकि स्पेसिफिकेशन शीट और बूस्ट करने के लिए उनको एक एक्स्ट्रा नंबर देखने को मिल गया, इसलिए सब लोग उसी के पीछे भाग रहे हैं। अब देखने वाली बात होगी आने वाले समय में और क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं। वैसे देखा तो मैं 120 हर्ट्ज के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं हूँ, मेरे को 120 हर्ट्ज और High Refresh काफ़ी ज़्यादा पसंद है। अगर आप इसका सही तरीके से यूज़ करो, सॉफ्टवेयर अच्छा और अगर पावरफुल एसओसी या फिर एक फ्लैगशिप लेवल का फ़ोन के अंदर आप इसे यूज़ करोगे ना, तो उसका जो फ़ायदा, उसके जो बेनिफिट्स है ना, वो आपको तुरंत देखने को मिलेंगे। बीस हज़ार से कम के जो फ़ोन्स होते हैं ना, उनमें अभी इसका जो बेनिफिट है ना वो अभी उतना नहीं है जितना आपको दिखाया जा रहा है। तो मेरे को लगता है कि आप मेरी बात को समझ गए होगे, समझ गए होगे कि कंपनियां किस तरीके से गिमिक वगैरह खेल रही हैं और ये इतना ज़्यादा यूजफुल फीचर है भी नहीं जिस तरीके से इसे प्रोजेक्ट किया जा रहा है। तो दोस्तों ये कहानी होती है यहाँ पे आपके High Refresh Rate display की। वैसे जाते जाते मेरा आप लोगों से सवाल है, आप लोग क्या पसंद करते हो, 60 हर्ट्ज का High Refresh Rate display या फिर AMOLED से खुश हो? ये बात अपना आंसर है ना मुझे नीचे कमेंट में बताना ना भूलो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.